साईं सब संसार में मतलब को व्यवहार, जब लग पैसा गांठ में तब लगता कोई यार, तब लगता कोई यार, यार संग ही संग डोले, पैसा रहा ना पास, यार मुख से ना बोले। ये सुना होगा आपने, ये पढ़ा भी होगा। इसका मतलब धन की, पैसे की, मनी की बहुत बड़ी वैल्यू है। कहते हैं money makes the mare go. और दूसरी बात ये भी है कि आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, ये भी आपने सुना होगा। होता क्या है कि मनी जो है ना, माया जिसे कहते हैं लक्ष्मी, इस लक्ष्मी के बहुत सारे गियर नहीं है, इसका दो ही गियर हैं। गियर आगे लगता है तो पैसा ही पैसा, माला माल, और जब गियर पीछे लगता है तो फिर वो सबका सब हो गया कंगाल। लेकिन Vastu के कुछ सिद्धांत ऐसे हैं जिनको अगर आप अपनाएंगे तो आपके साथ में ऐसी नौबत कभी नहीं आएगी कि आपके सामने मनी की प्रॉब्लम आए, कर्जा आप पर चढ़े, पैसे से हो जाएं परेशान। इसी के लिए तो बनाया है मैंने आपका ये वीडियो। ये जो वीडियो है ये आपकी आंखें खोलेगा और आपके लिए बहुत बड़ा एक माइलस्टोन बनने वाला है। और हाँ, मेरे हर चैनल को आप देखते हैं, समझते हैं और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि अगर एक अच्छा वीडियो आपके हाथ से निकल गया तो ये समझ लेना कि जीवन का एक बहुत अनमोल पहलू आपके हाथ से निकल जाएगा। अगर आपने मेरे चैनल को आज पहली बार देखा है तो सबसे पहले वीडियो शुरू हो रहा है, सबसे पहले इसको कर लेना सब्सक्राइब, क्योंकि यही तो है वो जिसको आप ढूंढ रहे हैं बरसों से।
Dr Anand Bhardwaj, Vastu Shastra के एनसाइक्लोपीडिया।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। आ गए आपके सामने Dr Anand Bhardwaj एक ज़बरदस्त टॉपिक लेकर। ये वो टॉपिक है जिसके बिना दुनिया में कुछ भी नहीं चलता, कुछ भी नहीं हिलता, और यही तो है वो सार जिसको हम कहते हैं, यही तो है वो सार जिसको कहते हैं जीवन का आधार। साथ ही चीज़ें बहुत होती हैं हमारे सुख के लिए, लेकिन मनी जो है ये सबसे बड़ा फैक्टर बन जाता है। जिसके पास अच्छा पैसा वो अच्छा खाएगा, जब अच्छा खाएगा तो सेहत अच्छी रहेगी, फैमिली अच्छी रहेगी, पत्नी को अच्छा हमेशा सुख देगा, हमेशा उसको खुश रखेगा, बच्चे खुश रहेंगे, समाज में इज्जत बनी रहेगी, अपनी हर जो भी मन में उसके कामना आएगी, जो भी उसकी रिक्वायरमेंट आएगी, हर इच्छा को पूरी कर लेगा। कैसे? मनी से। आइए लेकर चलते हैं आपको। ये जो पैसे की अलमारी है, पैसे की अलमारी है ना, कर, कर दे कंगाल। एक्चुअली मेरे पास जो है आया था एक ऐसा कमेंट जिसमें कि किसी ने मुझसे पूछा था कि मेरी जो तिजोरी है मैंने चेंज कर दी, पहले छोटा सा बक्सा था, अब मैंने बड़ा बक्सा लिया और वो अलमारी है पूरी की पूरी। उस अलमारी में जब से मैंने पैसा रखा है तब से मैं बिल्कुल खाली होता चला गया। मेरे डेढ़ महीने के अंदर ढाई से तीन लाख रुपए मेरे इधर उधर हो गए, कुछ फ्री में बढ़ गए, कुछ बर्बादी में चले गए, कुछ दवाइयों में चले गए, कोई कहीं चले गए। मेरे तो सर तिजोरी खाली होनी शुरू हो गई।
मैंने तिजोरी ही तो बदली थी सर, अलमारी अपनी मैंने बॉक्स ही तो बदला था, आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? जब मैंने उसकी गहराई से इसकी छानबीन करी तो सारा का सारा निचोड़ मेरे सामने आ गया। क्या गलती उसने की थी, मैं आपसे करूंगा शेयर। छोटी सी गलती, एक गलती ही आपके ऊपर भारी पड़ जाएगी पैसे के बारे में। देखिए, पहली बात तो यह कि जब मनी आपका जो cash box होता है हमेशा साउथ में रखना है, आपने दक्षिण दिशा में रखना है, उत्तर दिशा में खुलेगा। वो मनी बॉक्स जो होता है वो वैल्यूबल्स के लिए भी होता है, कैश के लिए होता है, प्रॉपर्टी के पेपर्स के लिए होता है। हर चीज़ जिसकी कीमत को आप पैसे में आंक सकते हैं वो सबका सब जो है वैल्यूबल्स की कैटेगरी में आता है। इसके लिए कोई भी आपने कोई भी लीनियंसी नहीं बरतनी, इसके लिए कोई भी आपने ऐसी लापरवाही नहीं बरतनी कि जो आपके ऊपर भारी पड़ जाए। आज वीडियो में यही बताऊंगा, कई पॉइंट हैं, ध्यान से आप नोट कर लेना और बच्चों को भी नोट करवा देना, अगली पीढ़ी को भी बता देना कि भारद्वाज जी की वीडियो है, उसको एक बार ध्यान से देख लो, हो सकता है ज़िंदगी संवर जाए। ये देखिए, सबसे पहले दो टाइप की मनी होती है, पैसा दो टाइप का। शुद्ध धन, शुद्ध धन कौन सा होता है? शुद्ध धन जिसको हम कहते हैं, ये होता है हमारा hard earned money. Hard earned money यानी जिसको हमने बड़ी मेहनत से कमाया है, पैसा हमारा एक एक पैसा जोड़ के बड़ी मेहनत हमने की है। जो दूसरा होता है उसको कहते हैं अशुद्ध धन। अशुद्ध का मतलब कोई गंदगी लगी नहीं होती उसके ऊपर, लेकिन उसके अंदर जो वाइब्रेशन, जो एनर्जी उसके अंदर आती है, जो फीलिंग आती है, लोगों की भावना आती है, जिन लोगों से हमने झूठ बोलकर, बेवकूफ़ बनाकर, फ्रॉड करके और किसी ऐसे तरीके से हमने पैसा निकाल लिया जैसे निकाला नहीं चाहिए था, जो इंसानियत के खिलाफ होता है। Vastu में भी ऐसे लोग होते हैं जो निकालते हैं इस तरह से पैसा, उसे कहते हैं अशुद्ध धन। इसको कहते हैं हम, इसे कहते हैं इजी मनी। ये है इजी मनी। और ये जो इजी मनी होता है, ये जो हार्ड अर्न मनी होता है, ये हमेशा धीरे धीरे बरकत करता है, बढ़ता चला जाता है आपकी प्रॉपर्टी के रूप में, आपके एसेट्स के रूप में। और जो इजी मनी होता है, ये इसकी एक लीकेज होती है। ये जैसे गुब्बारे में से निकलता है, ऐसे धीरे धीरे लीक होता है और एक दिन अचानक गुब्बारा फटता है। और जिसने इजी मनी जिस तरह से क्रिएट की होती है, उसी ज़रिए से, उसी तरह से और उससे गंदे ढंग से फिर वो निकलती है, चली जाती है उसके हाथों से। फिर बाद में उसको पछताने के अलावा कोई रास्ता नहीं रहता। तो क्या करना है आपने? हार्ड अर्न मनी, मेहनत से, ईमानदारी से आपने पैसा कमाना है, मेहनत से कमाना है, झूठ बोलकर, फ्रॉड से, फरेब से आपने पैसा नहीं कमाना। वो जो है, वो जो पैसा होता है वो बरकत वाला नहीं होता और उसके साथ में किसी और की हाय आती है साथ में, हाय समझते हैं, बददुआएं साथ में आती हैं। तो ऐसा पैसा नहीं कमाना, बिल्कुल भी नहीं कमाना आपने। इसके बाद आता है बैंक लॉकर। अब ये पैसा रखना कहाँ पर है आपने? जो आप अपने बैंक में लॉकर रखते हैं आप, तो उस लॉकर को भी आपने ध्यान करना है कि अगर आपको चॉइस मिल जाए, नहीं मिलेगी फिर तो मजबूरी है, अगर चॉइस मिलती है तो आप जो है बैंक के लॉकर्स के अंदर देख लो, कोई ऐसा लॉकर जो दक्षिण दिशा में रखा हुआ है और उत्तर दिशा में खुलता है, ऐसे लॉकर को आपने यूज़ करना है, ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस लॉकर में आप कैश रख सकते हैं, अपने प्रॉपर्टी के पेपर आप देख रहे हैं, जो आपने प्रॉपर्टी परचेज की है वो भी तो आपका धन है।
वो भी आपने जो है, जो अपने पेपर रखने, वो भी ऐसे ध्यान से रखने आपने कि ऐसी जगह पर रखे कि दक्षिण दिशा में रखी हो अलमारी, वो भी कोई भी जो कि चाहे बैंक में लॉकर है या घर में आपके cash box है या चेस्ट रखी है आपने, या अगर आपका काम सुनार का है, गोल्ड स्मिथ आप हैं, तो आपकी जो तिजोरी बनेगी, जो आपके चेस्ट बनेगी भारी वाली, वो आपकी रखी जाएगी दक्षिण दिशा में, उत्तर दिशा में खुलेगी। सबसे बढ़िया एक सिंगल फार्मूला Vastu के हिसाब से मनी को संभालने का, बढ़ाने का, बरकत करने का। इसके अलावा कभी भी ध्यान करें कि आपकी जो है कोई भी लॉकर आपने जो लिया हुआ है, कभी भी आपका लॉकर खाली नहीं रहना चाहिए। इस कंडीशन का जो लॉकर है, ये लॉकर अच्छे नहीं रहते। अगर आपके अपने लॉकर लिया हुआ है बैंक में, जो चाहे उसमें एक छोटा सा चांदी का सिक्का डाल दें, दूसरा सिक्का डाल दें, कोई दो चार रुपये डाल दें, कोई पेपर डाल दें, उसमें कुछ ना कुछ उसमें रहना चाहिए। और ये असूल जो है आपके घर पर भी लागू होता है। इसके अलावा आगे चलेंगे, ये देखिए मटेरियल किस चीज़ का बना। सबसे बढ़िया जो cash box होता है वो लकड़ी का और लोहे का माना जाता है। चांदी का भी ले सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। अगर आपके पास ज़्यादा धन है कोई समस्या उसमें भी नहीं है। लेकिन अगर आपके पास कोई भी आपने जो, जो भी आपने cash box बनाया हुआ है वो प्लास्टिक का नहीं हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और उसके ऊपर आपके कोई भी स्वास्तिक या ओम या श्री गणेश ऐसा कोई ना कोई, जिस धर्म को भी मानते हैं अपने धर्म के हिसाब से वहाँ पर कोई ना कोई शुभांकर, कोई शुभ प्रतीक उसके ऊपर ज़रूर अंकित करें। कम से कम त्यौहार पे कर लें, जैसे दीपावली पर कर सकते हैं, नए साल पे कर सकते हैं आप, और भी बहुत सारे मौके होते हैं। उसको टूटा फूटा नहीं होना चाहिए, उसको कभी भी गंदा नहीं होना चाहिए। उसमें अगर हो सके तो एक लाल रंग का या पीले रंग का कपड़ा बिछा देना चाहिए। सीधा सीधा जो है अपनी तिजोरी के अंदर ऐसे ही ज़मीन के उसकी, आ, उसके नीचे उसके बेस के ऊपर पैसा रखना अच्छा नहीं होता। पेंट अगर उस पर हट जाता है, पॉलिश हट जाती है तो तुरंत उसको ठीक कराएं, क्योंकि उस जो तिजोरी आपकी है उसकी वैल्यू भी मनी के बराबर ही होती है, वाइब्रेशंस पैदा करती है। और कहते हैं कि एक लॉ ऑफ अट्रैक्शन होता है, जो गंदी चीज़ होती है वो हमेशा गंदी चीज़ को, को खींचती है, जो अच्छी चीज़ होती है वो हमेशा अच्छी चीज़ को खींचती है। तो ये जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन है ये लागू आपके इस तिजोरी पर भी होता है। अगर आपने दराज वाली बना रखी है या अलमारी खुलने बंद, बंद करने वाली बना रखी है तो उसके अंदर मैंने आपको बहुत पहले कहा था उसमें चारों तरफ शीशा लगा सकते हैं, मिरर मुंह देखने वाला दर्पण लगा सकते हैं। ये विचार मत करना कि उस तिजोरी के अंदर हमें सिर्फ उत्तर और पूरब में ही लगाना है, चारों दिशाओं में लगा सकते हैं, तो वो इनफिनिट हो जाएगा, अनंत हो जाएगा। तो वहाँ पर जो ऊर्जा होती है वो बड़ी तेज़ी से बढ़ती है। और ये प्रयोग मैंने एक जगह नहीं सैकड़ों जगह कराया और वहाँ पे मैंने इसके बहुत अच्छा इसका लाभ पाया। अब ध्यान करेंगे कि आपको जो है कैश के बारे में, मनी के बारे में कुछ बातों को अगर आप पल्ले बांध लेंगे तो हो सकता है कि आपका जीवन बहुत सुखमय हो जाए। पहली बात तो ये, अगर आपके पास बहुत सारा पैसा है, लोगों के सामने आपने गाना नहीं गाना कि मेरे पास बहुत पैसा है, मैं बहुत अमीर हूँ, मैं तो पैसे की कोई कमी नहीं, ऐसा नहीं करना आपने, क्योंकि ये जो चीज़ें होती है ना ये आपके अंदर तक सीमित होनी चाहिए। मैंने वीडियो बनाया था एक बहुत ज़्यादा और उसके ऊपर आपने देखा है कि उस पर कम से कम उस पर चालीस लाख लोग उसको देख चुके हैं।
तो शो ऑफ करना अच्छा नहीं होता। इसके अलावा कुछ बातों को ध्यान करना, इंट्रोस्पेक्शन एंड एनालिसिस, यानी एक अंदर झांकना और उसका एनालिसिस करना। ये अगर दो काम आप कर लेंगे तो कभी भी पैसे से परेशान नहीं होंगे, आप ही नहीं आपकी पीढ़ियां भी कभी परेशान नहीं होंगी। नंबर वन, हर शाम को विश्लेषण करो। शाम को सोने से पहले जब बेड के ऊपर जाते हैं, जाने से पहले, बेड पर लेटने के बाद नहीं, लेटने के बाद करेंगे तो परेशान हो जाएंगे बहुत ज़्यादा, रात की नींद खराब हो जाएगी। बेड पर जाने से पहले शाम को एक बार जो है दस मिनट के लिए एनालिसिस करो, शांत मन से बैठो कि आज मैंने जो पैसा खर्च किया ये पैसा कहाँ से आया, क्या मैंने झूठ के कहीं झूठ बोलकर पैसा तो नहीं लिया, किसी को डराकर पैसा तो नहीं लिया, कहीं कंफ्यूज करके पैसा तो नहीं लिया, कहीं मैंने फ्रॉड तो नहीं किया, किसी का पैसा मारा तो नहीं। पहली बात, अगर ऐसा किया है तो ऊपर वाले से प्रेयर करो, भगवान या मेरा जो भी जिसको मानते हैं आप, उनसे कहना कि अगले दिन जो है मुझसे गलती नहीं होनी चाहिए। और आज मैंने कहाँ कहाँ पैसा ख़राब किया, मैंने कहाँ कहाँ पैसा बर्बाद किया, इसका भी आपने एनालिसिस करना है और ये आपने बच्चों को भी सिखाना है, ताकि बच्चों के अंदर भी ये प्रवृत्ति हो कि जहाँ जहाँ वो पैसा बर्बाद करते हैं वहाँ पर पैसा बर्बाद ना करें, वहीं खर्च करें जहाँ पर ज़रूरी होता है। और ऐसा ना सोचें कि मार्केट में आ गए हर चीज़ अच्छी लग रही है, वहाँ तो पचास चीज़ अच्छी लग रही हैं। तो बच्चों में ज़रूर कल्चर करें, वाइफ को भी बताएं, हो सकता है आप वाइफ को ना बता पाएँ, डर लगता हो, पर कोई बात नहीं, पत्नी को भी बताइए, पत्नी भी आपको बताएगी, पत्नी की बातों को भी सुखें, पत्नी की बातों को भी सुने अगर वो अच्छी बातें आपको बताती है। इसके अलावा हर शाम को विशेषण, लोकेशन डायरेक्शन, कभी-कभी अचानक पैसे की जो है बर्बादी शुरू हो जाती है, पैसा खर्च होना शुरू हो गया, इसको दे दिया उसको दे दिया, तिजोरी खाली होनी शुरू हो गई। जो मैंने सबसे पहले इस वीडियो को शुरू होने पर मैंने आपसे कहा था कि मेरे एक चाहने वाले ने, सब्सक्राइबर ने मेरे पास एक मेल डाला था कि सर इस तरह की मेरे साथ में प्रॉब्लम आई, ये केस उसके साथ में बहुत ज़्यादा कोरिलेट होता है और वो देख भी रहे होंगे, उनका नाम है मिस्टर गोपाल, वो देख भी रहे होंगे कि हाँ मैं उनके, आज मैंने उनके टॉपिक को लिया है। तो क्या करना है, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने जगह को बदला था। ध्यान करें कि अगर आपका पैसा कहीं पर बरकत पा रहा है, किसी एक जगह पर रखा हुआ, तो अलमारी की जगह को हिलाना नहीं आपने, वहीं रहनी चाहिए। अलमारी हिली और पैसा हिला, इसका मतलब यह है जगह को पहचानना आपने, जो जगह आपको बरकत देती है वहाँ से आपने तिजोरी को नहीं हटाना। दूसरी बात, उन्होंने गलती गोपाल ने जो की थी, ये जो वीडियो बन रहा है मेरा, इसका जो, जो, इसका जो बेस है वो ये था, उन्होंने जो अलमारी ली वो तिजोरी काफ़ी बड़ी अलमारी ली, काफ़ी भारी थी, उसके नीचे पहिए लगे हुए थे। जितनी बार उसे खोलते थे वो, जितनी बार उसे ऑपरेट करते थे वो या उनकी पत्नी, उतनी बार वो अलमारी खिसक जाया करती थी। तो ऐसी अलमारी जिसमें पैसा रखते हैं उसके नीचे अगर व्हील ना लगे हों तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि उस अलमारी का हमेशा हिलते रहना, राइट लेफ्ट होते रहना भी अच्छा नहीं होता। ये सबसे बड़ी गलती थी उनकी, जिन्होंने के व्हील वाली, पहियों वाली जो है तिजोरी ले ली थी और वो तिजोरी भागती रहती थी राइट लेफ्ट दाएं बाएं खोलते बंद करते हुए। दूसरा क्या करना है, डायरेक्शन देखनी है। जैसे आपको बताया था कि दक्षिण दिशा में रखी हो, उत्तर दिशा में खुलने वाली मनी की जो तिजोरी होती है सबसे ज़्यादा धन लाभ करती है, उसमें पैसे की बरकत होती रहती है।
इसके अलावा पर्स, पर्स को ऐसे कहीं फेंके ना, मैंने देखा है बहुत बार पर्स पड़ा होता है, बेड पर पड़ा है, डाइनिंग टेबल पर पड़ा है, ड्रेसिंग में पड़ा है, कहीं भी आए और अपने पर्स निकाल के रख दिया, कहीं भी रख दिया। ऐसा ना करें, एक जगह बनाएं जहां पर कि आप पैसा रखते हैं और ध्यान करें कि जहां पर आपके पर्स के अंदर पैसा बढ़ता है, भागता नहीं है, बर्बाद नहीं होता, किसी गलत काम में नहीं लगता और कहीं एक्स्ट्रा वैगेंसी नहीं करता, वो जगह पहचान लेना, वहीं पर हमेशा अपने अपना पर्स रखना है। इसके अलावा बच्चों में नेचर डालनी है अपने बच्चों में, culture and nurture the, the to regard the money, खास तरीके से बच्चों में कि पैसे को संभालना, पैसे को जोड़ना, तिजोरी को अपना संभाल के रखना। यहाँ तक कि उनके पास जो गुल्लक हुआ करती थी पुराने समय में पहले, वो गुल्लक भी वो बहुत अच्छी चीज़ होती थी। गुल्लक में पैसे इकट्ठे करते रहे और गुल्लक कभी खाली ना रहे। जब भी कभी अर्जेंसी पड़ती है या बच्चों का अपने चाहते हैं कि गुल्लक भर गई है पूरी की पूरी, तो उसको बजाय तोड़ के निकालने के उसको ऐसे अगर हिला के निकालें तो ज़्यादा अच्छी रहती है। ये ऐसा Vastu में माना जाता है, क्योंकि जिसने पैसा इकट्ठा किया उसको जो है बर्बाद नहीं करना चाहिए। साथियों, ऐसे होते हैं मेरे वीडियो, मुझे पता है आपने वीडियो देखते देखते ही आपने शुरू में कर लिया है सब्सक्राइब मेरे चैनल को, अगर नहीं किया तो अभी कर लेना, बहुत समय आपके पास है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलना और साथ साथ इसको शेयर कर देना सोशल मीडिया पर, सबको पता चले कि पैसे के बारे में डॉक्टर भारद्वाज ने बहुत ज़बरदस्त जानकारी दी है। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए दे इजाज़त, नमस्कार। साथ ही आपने मेरे चैनल को करना है सब्सक्राइब। कितना आसान तरीका है, देखिए मेरे हर वीडियो के इस कोने पर आपको दिखाई देगा एक रेड कलर का बटन, उसको आपने क्लिक किया, करते ही जो मेरा वीडियो आएगा उसके ऊपर देखिए एक ब्लैक कलर से लिखा हुआ सब्सक्राइब, ये इधर भी हो सकता है और वीडियो के नीचे हो सकता है। आपने जैसे ही इसके ऊपर आपने क्लिक किया, हो गया। कितना आसान था, आज कर लो, अभी कर लो।